दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे भोरमदेव मंदिर के बारे में। भोरमदेव छत्तीसगढ़ के कबीरधाम जिले में KAWARDHA से 18 किलोमीटर दूर तथा रायपुर से 125 किलोमीटर दूर चौरा गांव में 1000 वर्ष पुराना मंदिर है। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। मंदिर कृत्रिमता पूर्वक पर्वत श्रृंखला के बीच स्थित है। यह लगभग 7वीं से 11वीं शताब्दी तक की अवधि में एक हजार नवासी ईस्वी में फणी नागवंशी शासक गोपाल देव द्वारा बनवाया गया था। यह मंदिर में खजुराहो मंदिर की झलक दिखाई देती है, इसलिए इस मंदिर को छत्तीसगढ़ का खजुराहो भी कहते हैं। छत्तीसगढ़ में गोंड समुदाय विस्तृत रूप से फैली हुई है। ऐसा माना जाता है कि गोंड समुदाय के पूजनीय देवता का नाम भोरमदेव था। यहाँ के प्रमुख पुजारी के अनुसार भोरमदेव राजा थे और उनकी पत्नी अंबिका थी और यह मंदिर भोरमदेव राजा के नाम से ही मंदिर का नाम भोरमदेव पड़ा, लेकिन कई लोग इसे शिव का रूप ही मानते हैं। इस मंदिर के गर्भगृह में मुख्य रूप से शिवलिंग की मूर्ति है। इसके अलावा भगवान विष्णु के अवतार की मूर्तियां और अष्टभुजी गणेश जी की नृत्यरत मूर्ति, काल भैरव इत्यादि के मूर्ति देखने को मिलेंगे। मंदिर का मुख पूर्व की ओर है। मंदिर नागर शैली का एक बेहतरीन उदाहरण है। मंदिर में तीन ओर से प्रवेश किया जा सकता है। मंदिर एक 5 फुट ऊंचे चबूतरे पर बनाया गया है। तीनों प्रवेश द्वारों से सीधे मंदिर के मंडप में प्रवेश किया जा सकता है। मंडप की लंबाई 60 फुट है और चौड़ाई 40 फुट है। मंडप के बीच में 4 खंभे हैं तथा किनारे की ओर 12 खंभे, जिन्होंने मंडप की छत को संभाल रखा है। सभी खंभे बहुत ही सुंदर एवं कलात्मक हैं। मुख्य विशेषताओं के बारे में आपको बताना चाहेंगे। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि इस मंदिर में रखे अष्टभुजी गणेश जी की जो मूर्ति है वो पूरी दुनिया में केवल भोरमदेव में ही स्थित है। अष्टभुजी गणेश जी की मूर्ति को ही तांत्रिक गणेश जी भी कहते हैं। छत्तीसगढ़ के सबसे पुराने मंदिरों में से एक भोरमदेव मंदिर। यहाँ की मूर्तियां प्रेम भाव के साथ ही गृहस्थ जीवन के अंतरंगता को प्रदर्शित करती हैं। कैसे पहुंचे भोरमदेव मंदिर? तो बाय एयर अगर आप आ रहे हैं तो निकटतम हवाई अड्डा राज्य राजधानी रायपुर में है। मुख्य हवाई अड्डा KAWARDHA से लगभग 130 किलोमीटर दूर। ट्रेन द्वारा अगर आप आना चाहते हैं, निकटतम रेलवे स्टेशन राज्य राजधानी रायपुर में है। रेलवे स्टेशन KAWARDHA से लगभग 120 किलोमीटर दूर है। सड़क मार्ग से अगर आप आना चाहते हैं तो KAWARDHA अच्छी तरह से रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग शहर से सड़क के रास्ते जुड़ा हुआ है, तो आप आसानी से भोरमदेव मंदिर तक पहुंच सकते हैं। आशा करता हूं ये जानकारी आप सभी को समझ में आई होगी। इसी तरह की रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एवं शेयर करें।